Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. भारत में 27 करोड़ से ज़्यादा लोगों का गरीबी से बाहर आना गरीबी दूर करने की दिशा में बड़ी उपलब्धि मानी जा सकती है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और Oxford Poverty and Human Development Initiative की यह ताज़ा रिपोर्ट भारत में गरीबी हटाने की 2005 से 2016 के बीच की ही तस्वीर पेश करती है। हालाँकि विगत तीन वर्षों में यह आंकड़ा कुछ और बढ़ा हुआ भी निकल सकता है। इससे यह लगता है कि गरीबी दूर करने की योजनाएँ कुछ हद तक तो सफल रही हैं। गरीबी हटाने की दिशा में ऐसी सफलता भविष्य के लिए रास्ता दिखाने वाली हैं। इससे यह भी स्पष्ट है कि गरीबी हटाने की योजनाओं को पूरी क्षमता और ईमानदारी के साथ लागू किया जाए तो भारत से गरीबी खत्म करना नामुमकिन नहीं है। हालाँकि इस कटु सत्य से कोई इनकार नहीं करेगा कि गरीबी से लड़ने में सबसे बड़ी समस्या भ्रष्टाचार की रही है। गरीबी दूर करने के लिए बनाई योजनाएँ ऊपर से नीचे तक भ्रष्टाचार की शिकार होती रही हैं। ऐसे में लोगों को गरीबी से बाहर निकलना एक चुनौती भरा मिशन होता है। इसे विडंबना ही कहा जाएगा कि कभी सोने की चिड़िया कहा जाने वाला भारत आज़ादी के सात दशक बाद भी गरीबी से मुक्त नहीं हो पाया है। इसकी एक वजह यह भी है कि हम आज तक गरीबी की परिभाषा तय नहीं कर पाए हैं। सरकार की निगाह में कौन गरीब है, यह बड़ा सवाल है। क्या 25, 50 या 100 रुपये रोजाना आमदनी को पैमाना बनाकर गरीबी की परिभाषा तय होनी चाहिए? गरीबी की परिभाषा तय करने के लिए एक नहीं कई कमेटियाँ बनी और सबने अपनी रिपोर्टें दी, लेकिन गरीबी को लेकर कोई एक राय नहीं बन पाई। गरीब और गरीबी को लेकर यह हास्यास्पद स्थिति है।
अगर देश के महानगरों और बड़े शहरों को छोड़ दें तो छोटे शहरों में रहने वाली आबादी की दयनीय हालत ही ज़मीनी हकीकत बताने के लिए काफ़ी है। शिक्षा, स्वास्थ्य, कुपोषण, भुखमरी, भ्रष्टाचार आदि को लेकर हर साल आने वाली वैश्विक रिपोर्टों पर गौर करें तो पाएँगे कि मामलों में तो हम अपने पड़ोसी देशों से भी पीछे हैं। भारत में गरीबी को लेकर राजनेताओं से लेकर अर्थशास्त्री तक चिंता ज़ाहिर करते रहे हैं। चुनाव हर बजट में गरीबी का खात्मा कर, करने का वादा होता रहा है, लेकिन गरीबी खत्म नहीं हो रही है, बल्कि पैर पसारती जा रही है। यह कड़वी हकीकत है कि आज भी आबादी का बड़ा हिस्सा शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास जैसी बुनियादी चीज़ों से वंचित है। यह स्थिति शहरी और ग्रामीण दोनों स्तरों पर विद्यमान है। मुश्किल यह है कि गरीबी हटाने की दिशा में काम जिस तेज़ी से होना चाहिए, वह हो नहीं रहा। नीतियाँ और कार्यक्रम ऐसे होने चाहिए कि जो एक बार गरीबी रेखा से बाहर आ जाए, वह फिर से गरीबी में न चला जाए। केंद्र और राज्य सरकारों को ऐसी ठोस नीतियाँ बनाने की ज़रूरत है जो गरीबों को गरीबी से मुक्ति दिलाने के साथ ही और लोगों को गरीबी में धकेलने वाले हालात से भी बचाएँ। हमें सिर्फ़ इसी पर खुश नहीं हो जाना चाहिए कि 27 करोड़ से ज़्यादा लोग गरीबी से बाहर आ गए हैं, बल्कि इसे इस कसौटी पर कसा जाना होगा कि देश के हर नागरिक को बुनियादी सुविधाएँ और संविधान द्वारा प्रदत्त गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार मिले। स्टॉप।